हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, संगणक परीक्षा 2023 अक्टूबर में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। SURE SELECTION के लिए क्या करें? देखो, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं, कुछ क्या मैं बताऊँ, कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अच्छा खासा पढ़ लेते हैं फिर भी सिलेक्शन नहीं हो पाता। क्या कारण है, सिलेक्शन क्यों नहीं हो पाता? देखो, उनके पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा खासा पढ़ भी लेते हैं, सारा सब कुछ याद भी करके जाते हैं। देखो, संगणक में अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो मैं कुछ चीज़ें आपको बता रहा हूँ, उसी हिसाब से आप चलोगे तो ही SURE SELECTION होगा। संगणक में सिलेक्शन लेना है, सबसे पहले माइंड आपको यहाँ लगाना पड़ेगा कि सिलेक्शन कैसे लिया जाएगा, एग्ज़ाम में क्या पूछा जाता है, आप क्या पढ़ते हो उससे मतलब नहीं है, एग्ज़ाम में क्या पूछा जाएगा उससे मतलब है। जैसे मैंने आपको संगणक के कल तीन जो पेपर हुए थे, जैसे 2021 वाला दिया था, 18 वाला दिया था, एक लगभग 2010 के आसपास हुआ था, तीनों पेपर मैंने आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर दे दिए थे। अब इससे आपको निष्कर्ष निकालना है कि पूछा क्या जाएगा। अब वो निष्कर्ष मैं आपको बताने वाला हूं कि एग्जाम में क्या पूछा जाता है। देखो, आप क्या पढ़ते हो, पूछा क्या जाता है। होता क्या है, स्टूडेंट टाइम किसमें ज़्यादा देता है, जैसे इतिहास लेकर बैठ गया, मेवाड़ का इतिहास, मारवाड़ का इतिहास, ये सारा सब कुछ लेके बैठ गए, बड़े बड़े टॉपिक्स हैं, काफ़ी समय लग जाता है। इससे अच्छे अगर आप ध्यान दोगे, जैसे किसान आंदोलन, जनजातीय आंदोलन पे ध्यान दोगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, एकीकरण, प्रजामंडल आंदोलन, मेले त्योहार, ऐसे टॉपिक्स पे ध्यान दोगे, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस आते हैं। करंट अफेयर्स आप अच्छे से करके चलोगे, यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस भी आते हैं, क्वेश्चंस भी काफ़ी सारे यहाँ से आते हैं जो आपको सिलेक्शन दिला देंगे। जैसे राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी में मैंने करंट अफेयर्स के लिए आपके लिए किया था, वैसे संगणक में भी करंट अफेयर के हज़ार क्वेश्चंस निकालेंगे और इस तरह मेरी कोशिश रहेगी कि उनके बारे एक क्वेश्चन भी आपके नहीं आए, उसकी भी तैयारी चल रही है, वो भी निकाला जाएगा। बस आपको फोकस ये रखना है कि आपसे पूछा क्या जाता है उस पर ध्यान दे। देखो, ये 2000 बात करें 2000 अभी जो 2021 में पेपर हुआ था, ये वो पेपर है, संगणक का वो पेपर है। अब देखना इसमें क्या पूछा गया है। जैसे पहला एक क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें। दूसरा प्रश्न है वन विभाग रिपोर्ट, 2011 की जनगणना, जनगणनाओं से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। ऐसे टॉपिक्स आपको करने हैं। सहरिया जनजाति का कुंभ, सीताबाड़ी मेला 12 कई बार हम पढ़ते हैं। मेले त्योहारों को पढ़ो आप अच्छे से, क्वेश्चंस काफ़ी बनते हैं वहाँ से। तो इतिहास की बजाय इतिहास में गिने चुने प्रश्न बनते हैं, वो तो आप वैसे भी कर लोगे कवर। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है उनको ज़्यादा कवर करो, जहाँ से हंड्रेड परसेंट प्रश्न बनेंगे ही बनेंगे।
संत संप्रदाय के क्वेश्चंस बनते हैं, लोक देवताओं के क्वेश्चंस बनते हैं, इन टॉपिक्स को अच्छे से करो। जवाई बाँध योजना से सिंचित जिले हैं, राजस्थान की ज्योग्राफी वाला पार्ट हो गया। जितना समय इतिहास में दिया जाएगा, एक महीने से ज़्यादा लग जाएगा, उससे भी ज़्यादा समय लगेगा, तब भी अच्छे से रटा नहीं जाएगा। उतने समय में तो आप उसके अलावा जैसे राजस्थान की ज्योग्राफी हो गई, कला संस्कृति हो गई, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, एकीकरण, ये टॉपिक जल्दी कवर हो जाएंगे आपके। एकीकरण तो मैंने आपको यूट्यूब पे करवाया हुआ, दस मिनट में कवर हो जाएगा आपके। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दस पंद्रह मिनट में हो जाएगी कवर। रिवीजन करोगे तो एक दिन में दो दो तीन तीन टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे। तो थोड़ी STRATEGY से चलो। सिलेक्शन उसका नहीं होता जो दिन रात पढ़ता है, सिलेक्शन उसका होता है जो STRATEGY से चलता है, माइंड से चलता है कि पढ़ना क्या है, छोड़ना क्या है, ये नहीं पढ़ना, ये पढ़ना है। जब इस तरह का माइंड लगता है तब सिलेक्शन होता है, ध्यान देना। ये देखो करंट अफेयर का क्वेश्चन आ गया, वही आपके मेले त्योहार वगैरह इनके क्वेश्चन से ज़्यादा बनते हैं आपके, तो ये आपको देखना है। ये बात करें जैसे भारत के राफेल नामक लड़ाकू विमान किस देश से प्राप्त किए, फ्रांस से प्राप्त किए। करंट अफेयर के क्वेश्चन है, काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं करंट अफेयर के, उन पे आप ध्यान दो। ये देखो करंट अफेयर का काफ़ी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो देखो सीधा साधा फंडा ये है कि संगणक में सिलेक्शन लेना है, करंट अफेयर ढंग से अच्छे से पढ़ो, अच्छे से तैयार करो। ये देखो आप, राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार एवं निर्वासित होने वाली राजस्थान की पहली महिला अंजना देवी चौधरी थी। रामनारायण चौधरी थे, उनकी पत्नी थी अंजना देवी चौधरी। और राजस्थान जीके के एक बार मैंने 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए थे, इनको करवाए दो साल हो गए लगभग मेरे को करवाए हुए, वहीं से प्रश्न बना था। इस तरह के प्रश्न ज़्यादा बनते हैं। ये देखो आपके बुक से संबंधित प्रश्न बन सकते हैं। तो इन चीज़ों पे आपको ध्यान देना है, जहाँ से प्रश्न बनते हैं उन चीज़ों को आपको लेना है। इतिहास को लेकर बैठ जाओगे तो सिलेक्शन नहीं होने वाला है। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं उनको पढ़ो। देखो तीस नंबर आपके राजस्थान जी के करंट अफेयर के आएंगे। आप कोशिश करो कि मैं तीस में से पच्चीस के आसपास कैसे पहुंच जाऊं, कि मेरे यहाँ पच्चीस कवर हो जाए, बाकी जो स्टेटिस्टिक्स का वाला पार्ट है, इकोनॉमिक्स का पार्ट है, मैथ का पार्ट है, वहाँ कवर करूँ। वहाँ पे भी तो टाइम देना पड़ेगा। जब पूरी रणनीति लगाओगे तब आपका सिलेक्शन होगा। जैसे राजस्थान के किस जिले में राष्ट्रीय जीवाश्म उद्यान पाया जाता है, कई बार अपन पढ़ते हैं, आकलवुड फॉसिल पार्क पाया जाता है, जैसलमेर में पाया जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन से जल्दी कवर हो जाते हैं हमारे, जल्दी कवर कर लोगे आप इन क्वेश्चंस को। तो इन पे आप ध्यान दो ताकि ये वाला पार्ट आपके अच्छे से कवर हो जाए। आपके जो Denil Classes की ऐप पर कोर्स है, टेस्ट सीरीज है, इसी लेवल के अकॉर्डिंग वहाँ पे सारा सब कुछ आपको दिया गया है। टेस्ट सीरीज भी आपके वहाँ पे है, कोर्स भी आपके वहाँ है, उनको अच्छे से तैयार करो। लिमिटेड चीज़ आपको करवाई हुई है, जिससे सारा सब कुछ आपके वहाँ पे कवर हो जाएगा, सारी चीज़ें वहाँ पे ली गई हैं, इसी अकॉर्डिंग सारा सब कुछ आपके करवाया हुआ है। तो आप पिछले साल के पेपर को अच्छे से देखो, उससे आपको एक आइडिया होगा। देखो जो पिछले साल के पेपर हैं उन पे दो चार दिन आप अच्छे से अध्ययन करो, निष्कर्ष निकालो कि आपसे प्रश्न पूछे कहाँ से जाते हैं। जब इस, आप जब इस चीज़ को समझ जाओगे तब आप सिलेक्शन लोगे। ये नहीं कि संगणक की वैकेंसी आ गई, ये लो किताबें लेकर बैठ गए, मेवाड़ का इतिहास, मारवाड़ का इतिहास रटे जा रहे हो, रटे जा रहे हो, ये रट रहे हो, पीछे का भूल रहे हो, इससे काम नहीं चलेगा। एक लिस्ट बनाओ कि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से प्रश्न ज़्यादा बनते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, किसान आंदोलन, जनजातीय आंदोलन, मेले त्योहार के क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं, एकीकरण के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रजामंडल आंदोलन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज्योग्राफी और करंट अफेयर्स के ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। इन चीज़ों को कवर करो आप। और जो मोटे मोटे टॉपिक्स हैं, जो छोटे हैं क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, उनको कवर करो। एक अच्छी STRATEGY आपको सिलेक्शन दिला देगी, संगणक में सिलेक्शन आपका हो जाएगा। इस तरह से आप इसको तैयार करो। जितने टॉपिक्स हैं उतने ही करने हैं। थोड़ा बेसिक आपके इसमें कंप्यूटर भी आता है, उसको तैयार करो। तो एक सटीक रणनीति जो होगी, जिसकी सटीक रणनीति होगी वो यहाँ सिलेक्शन ले जाएगा। अच्छी खासी पोस्ट भी है इस बार, तो अच्छी से रणनीति से चलो। संगणक के बारे में और भी मैं आपके बताते रहूँगा। संगणक के आपके करंट अफेयर के क्वेश्चंस वैसे तो संगणक के कोर्स में भी आपको मिलेंगे, साथ ही अलग से भी संगणक के एक हज़ार क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, जैसे राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी में मिले थे। और मेरी कोशिश रहेगी इन एक हज़ार प्रश्नों के अलावा कुछ आपके बाहर नहीं आए, यहीं से आपको सारा सब कुछ मिल जाए। संगणक में आपको जनवरी से देखो करंट अफेयर पढ़ लेना है, जनवरी से आधे सितंबर तक, लगभग पंद्रह सितंबर के आसपास आपके क्वेश्चंस बनेंगे। तो इतना तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, इतना तो तैयार करना ही पड़ेगा। तो जो संगणक की तैयारी कर रहे हैं इसमें अच्छे से लगो, संगणक की अच्छे से तैयारी करो ताकि आपका इस बार SURE SELECTION हो जाए। वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर भी कर दो। Denil Classes की ऐप डाउनलोड करो, वहाँ संगणक का कोर्स भी मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी, अवेलेबल हो जाएगी। टेलीग्राम पर भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ, तो टेलीग्राम चैनल भी आप जरूर ज्वाइन करें। धन्यवाद।